हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? सो भाई साहब आ रहे हैं CA final Exams May 24 के जल्द ही, और आपका जो फाइव मंथ्स का सिनेरियो होता है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और फिर हमारे एग्जाम्स आ जाएंगे, वो अब शुरू होने वाला है। तो कई सारे बच्चे जाएंगे अपनी स्टडी लीव में, उसको लेके कई सारे बच्चों के मन में कुछ डाउट्स रहेंगे, तो वो एक बार मैं फटाफट क्लैरिफाई करता चलता हूं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों के मन में ये डाउट रह सकता है, सर ऑडिट के चेंजेस का क्या करें, क्योंकि कई सारे जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, प्री प्लान करके चलते हैं। यानी हमने जो मई 24, नवंबर 24 के फ्रेश बैचेस थे वो तो इस साल किए, बट कई बच्चों ने क्या किया, ऑडिट की क्लासेस जो थी वो उन्होंने पिछले साल ले ली। तो सर क्या करना है, तो मेरी बात ध्यान से सुनना, जिन्होंने हमारा रेगुलर बैच लिया था उनको मैंने सॉर्ट करके दे दिया है। सर सॉर्ट करके कैसे दे दिया, मैंने ऑलरेडी आपका जो रेगुलर बैच था वो जो गूगल ड्राइव थी उसमें नए वाले लेक्चर्स चढ़ा दिए। क्या सर हमको सारे देखने? मैंने कहा नहीं, आपको एक डॉक्यूमेंट भी दिया है जिसमें मैंने आपको बताया कौन कौन से लेक्चर्स आपने कैसे देख के चलने हैं। क्या ये बात समझ आती है? हाँ sir. Now talking about the fast track batch, इसको भी मैं अभी सॉर्ट करने में लगा हुआ हूं। The process is on by November end. आप मान के चलो 90% ऑफ द अमेंडमेंट्स, 90% ऑफ द एडिशंस भी आपको अपने गूगल ड्राइव में मिल जाएंगी। तो जो भी ऑडिट को लेके आपकी दिक्कतें हैं उसको मैंने आपके लिए ऑलरेडी सॉर्ट कर दिया, तो कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। अब आ जाओ सर सेकंड चीज पे, हमको अपनी रिवीजन्स के साथ कैसे स्टार्ट करना है। तो देखो मैं सिंपल सी बात बताता हूं, इसके लिए मैं एक डिटेल्ड वीडियो लेके आऊंगा, बट अभी के लिए बस इतनी सी बात समझ लो, आपका पहला फोकस होना चाहिए अपनी क्लासेस कंप्लीट करने पे। यही बात मैं सबको बोलता हूं, यही बात मैं आपको बोल रहा हूं, यही बात आप कह लो बेसिक्स है। हम ना बेसिक्स भूल जाते हैं, हम टेंशन लेते रहते हैं यार इसकी रिवीजन कैसे होगी, उसकी रिवीजन। अरे बाबू पहले क्लास तो कंप्लीट कर लो, और जो क्लासेस कंप्लीट कर रहे हो उसको प्रॉपरली करो। सर प्रॉपरली का क्या मतलब है, जब आप जो क्लास देख रहे हो, जो टीचर आपको इंस्ट्रक्शंस दे रहा है उसको फॉलो करते हुए, सर उसमें तो टाइम लगता है, छह महीने से ज्यादा टाइम लगता है। तुम समझ रहे हो? नहीं सर छह महीने से ज्यादा टाइम तो नहीं लगता। तो भाई अभी टाइम दे दो ना, खत्म कहानी। अगर आपके एफआर के फैकल्टी आपको बोलते हैं कि ये चार क्वेश्चंस होमवर्क में करो, तो भाई उनको होमवर्क में करो। सर मैं होमवर्क में करूंगा तो फिर टाइम लगेगा। अच्छा नहीं करोगे और वो आई सही अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछ ले तो फिर क्या करोगे? सर बड़ी दिक्कत आएगी। तो प्लीज राजा इन बातों को ध्यान से समझो, जो आपके फैकल्टीज आपको क्लास में कह रहे हैं उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो, ठीक है। तो जो आपकी पहले क्लासेस है उनको प्रॉपरली करो। अगर क्लासेस प्रॉपरली कंप्लीटेड होंगी, रिवीजन करने में आनंद ही आनंद आएगा। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब अगर आपकी सारी क्लासेस कंप्लीट हो गई है, स्पेसिफिकली फॉर ऑडिट अभी बता रहा हूं एक शॉर्ट में क्या करना है। जितने भी क्लास स्टूडेंट्स हैं, हमने क्या किया सर, जैसे जैसे क्लासेस कंप्लीट हुई उनकी हमने शॉर्ट रिविजनरी क्लिप्स बनाई, 15 मिनट की, 20 मिनट की, 25 मिनट की, मैक्सिमम 30 मिनट की। आपने क्या करना है, जैसी आप ऑडिट की रिवीजन उठाते हो, दो इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल्ड वीडियो आपको दूंगा। अभी के लिए जो बच्चे जल्दी से स्टार्ट करना चाहते हैं रिवीजन, समझ लो मेरी बात। आपने वो क्लास की जो डेली रिवीजन क्लिप है आपके पास वो देखनी है, ठीक है सर। उसके बाद आपको एक फ्लो रिकॉल हो जाएगा, टेक्निक्स रिकॉल हो जाएंगी और आपको एकदम जैसे कहते हैं ना आप उसके साथ कंफर्टेबल हो जाओगे। फिर आपने नोट्स के साथ बैठना है, प्राइमरीली रिवाइज करना है क्या पढ़ा था, फिर रिकॉल करनी है चीजें जो सीखी थी। सर क्या ये चीजें फटाफट रिकॉल हो जाएंगी? भाई ऐसा नहीं है, आपको आराम से दस से पंद्रह दिन तो निकालने पड़ेंगे और दस से पंद्रह दिन में आपका आराम से मामला सेट हो जाएगा। फिर क्वेश्चन बैंक आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। और जब क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस करने बैठोगे, सर अगर हमको कहीं डाउट आएगा तो मैं बैठा हूं, मैं बैठा हूं, आपके पास मेरा डाउट सपोर्ट नंबर रहेगा, आप कभी भी मेरे पास आ सकते हो, मैं आपका वो क्वेरी रिजॉल्व कर दूंगा। जितने भी ट्रिकी क्वेश्चंस थे ऑलरेडी हमने ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की जितनी भी, अ, बैचेस करें, चाहे फास्ट ट्रैक हो या रेगुलर हो, हमने सारे के सारे क्वेश्चंस कर रखे, तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आएगी। इवन जो ये मैंने आपको चेंजेस प्रोवाइड किए हैं, इसमें भी मैंने आपको जितने भी आईसीएआई के नए क्वेश्चन है उनकी क्वेश्चन बैंक वीडियोस दे दिए। क्या इतनी सी बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए, हाँ सर समझ गए। अब कई बच्चों को लगता है, अब मैं बताता हूं, दो, दो कैटेगरी के बच्चे हैं। एक बच्चे जिनकी क्लासेस कंप्लीट नहीं हुई और एक इतनी जल्दी क्लासेस कंप्लीट करके बैठ गए, सर पूछ रहे मॉक टेस्ट का क्या करें। मॉक टेस्ट अभी नहीं देना, अभी मॉक टेस्ट दोगे बेमतलब में अंडर कॉन्फिडेंट हो जाओगे, बेमतलब में टेंशन आ जाएगा और मैं वो टेंशन फिर दूर नहीं करने वाला। मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं, जो मैंने किया था, अभी कोई मॉक टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। आप जो भी मॉक टेस्ट देंगे वो सेकंड रिवीजन के बाद देंगे, यानी फर्स्ट रिवीजन में आप सब्जेक्ट के साथ कंफर्टेबल होते हो, सब्जेक्ट को सीखते हो, समझते हो, सेकंड रिवीजन तक आप एक्सपर्ट बनते हो। तो ये जो सेकंड रिवीजन रहेगी इसमें जाके इसके एंड में आप कह सकते हो आप मॉक टेस्ट दोगे। तो सबसे सपोज मान लो फर्स्ट रिवीजन में आपने कोई सब्जेक्ट किया दस से पंद्रह दिन में, सेकंड रिवीजन में आपने वो सब्जेक्ट किया छह से सात दिन में, तो छह से सात दिन जब कंप्लीट होंगे और उसके बाद अपना मॉक टेस्ट दो, फिर आप अपने नेक्स्ट सब्जेक्ट की रिवीजन पे जाओगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब कई बच्चों के मन में डाउट चल रहा है सर मल्टी डिसिप्लिनरी पेपर को लेके, तो मैं आपको बता दूं आज की टाइम पे रैंकर बच्चा क्या सुन, सोच रहा है। मैं सबसे कनेक्टेड हूं, उनसे मैंने बात बात की और मैंने पूछा what are you people considering about multi disciplinary paper. तो सुन लो मेरी बात भाई साहब, जो रैंकर बच्चा है ना वो इसके बारे में सोच ही नहीं रहा। वो सोच रहा है पहले पांच पेपर में महारत हासिल कर दूं, एक बार मेरे first five paper sort out हो जाते हैं तो मैं मल्टी डिसिप्लिनरी ऑटोमेटिकली निकाल लूंगा। सर लॉ और एससीएमपी का क्या करें? पहले पांचों को सॉर्ट करो फिर उनके बारे में सोचो। क्या ये बात समझ आई नहीं आई? हाँ सर। तो पहले आपका जो फोकस है वो फर्स्ट फाइव पेपर्स पे होना चाहिए कि पहले पांच पांडव, जो मेरे पांच पहले पेपर हैं वो मेरे पांच रतन एकदम बढ़िया तरीके से सॉर्ट हो जाए। फिर उसके बाद क्या करो, लॉ के साथ स्टार्ट करो, because that is comparatively easier than costing. Law में आपने क्या करना है, रोज आपने दो घंटे देके चलने हैं, प्रेम पूर्वक तरीके से रात के दो घंटे निकाल लो कि भाई दस से बारह, नौ से ग्यारह, आठ से दस, जो भी आपके टाइम बैठता है वो आपने लॉ को देना है। पहली प्रायोरिटी एक बार सेल्फ उठा के देखो, नहीं हो रहा सर तो रिवीजन वीडियोस देखो, नहीं हो रही सर तो फिर आप क्लास ले लो। इस तरीके से आप लॉ को करके चल सकते हो। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। दूसरा आपका एक बार मान लो लॉ भी हो गया, मतलब मैं लेवल वाइज चल रहा हूं, पहले पांच पेपर भी बढ़िया हो गए, लॉ भी एकदम बढ़िया हो गया, अब आप फिर अपना कॉस्टिंग पे जा सकते हो।
और कॉस्टिंग में सेम अप्रोच फॉलो करनी है, या तो सेल्फ करने की कोशिश करो, नहीं हो रहा तो रिवीजन से करो, नहीं हो रहा तो फिर आप क्लास लेने की सोच सकते हो। तो यहां मैंने चार अहम मुद्दे जो थे मुझे लगता था डिस्कशन करने की जरूरत थी, उनके बारे में आपके साथ डिस्कशन कर लिया है। छह मिनट लगे इस वीडियो को बनाने में। अगर आपको इन सब चीजों में कोई भी डाउट्स रह जाते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं इसी का पार्ट टू लेके आ जाऊंगा, इसी का पार्ट टू लेके आ जाऊंगा फॉर द May 24 Exams। मेरी पूरी कोशिश रहेगी इस चैनल पे आपको best of the best guidance देने की कोशिश करूं एज अ फैकल्टी, बिकॉज देखो सिंपल सी बात है, मैं थोड़ा सेल्फिश हूं। सर आप सेल्फिश क्यों हो? मैंने आपको ऑडिट पढ़ाया, बट वो जो ऑडिट पढ़ाया उसका फल कब मिलेगा? जब आप ऑडिट का एग्जाम क्लियर करोगे। द आंसर इज नो, जब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए सिर्फ ऑडिट की नहीं, आपको ओवरऑल गाइडेंस की जरूरत है। तो जो भी आपके मन में डाउट्स है, जो भी आपको डिस्कशन है, कुछ भी आपको लगता है पूछना है, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि ये वीडियो और भी CA final स्टूडेंट्स तक पहुंच जाए। एंड यस, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe the channel for more such videos. And yes, यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहो, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। जल्द ही मैं आपके साथ फाइव मंथ्स का जो प्लानर है वो भी लेके आता हूं, उसमें भी हम सारी चीजों को डिटेल में चर्चा करके चलेंगे। ठीक है, stay connected, tata, bye bye.